क्या है आर्टिकल 371 जो लग सकता है लद्दाख में? जानेंगे क्या है मामला। और चाइना और पाकिस्तान दोनों ही इस चीज को बहुत ध्यान से देख रहे हैं। तो वहीं दूसरी तरफ चाइना के सामने रूस ने पाकिस्तान को ना बोल दिया है। पाकिस्तान को एक बड़ा झटका मिला है। जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है। हमेशा की तरह CIS news network के इस एपिसोड में जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। लद्दाख में आर्टिकल 371 जैसी सुरक्षा लागू की जा सकती है। हालांकि अब तक केंद्र सरकार की ओर से इसे लेकर आधिकारिक तौर पर कहा गया है। कुछ समय पहले ही कुछ चीजें ऐसी हुई हैं जिसके बाद वहां की जनता कुछ मांगे रख रही हैं। दरअसल आर्टिकल 370 हटाने के बाद यूनियन टेरिटरी केंद्र शासित प्रदेश कर दिया गया, लेकिन अब यहाँ पर प्रदर्शन हो रहे हैं। जनता चाहती है कि हमें राज्य का दर्जा दे दीजिए और विधायिका और छठी अनुसूची में शामिल कर लीजिए। अब इसके क्या मतलब है? खबरें कहती हैं कि क्षेत्र के जो प्रतिनिधि हैं, यानी कि Leh apex body, Kargil democratic alliance, इन्होंने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की और कहा गया कि अमित शाह ने उन्हें भरोसा दिलाया कि वो संविधान का अनुच्छेद 371 के जरिए उनकी जमीन, नौकरियों और संस्कृति से जुड़ी परेशानियों को हल करेंगे। रिपोर्ट में ये बताया जा रहा है कि छठी अनुसूची में शामिल करना संभव नहीं होगा, लेकिन कहा जा रहा है कि जमीन, नौकरी, संस्कृति से जुड़ी जनता की मांगों को लेकर मंत्री सहानुभूति रख रहे हैं और इनका समाधान आर्टिकल 371 के जरिए किया जाएगा। वैसे आपको बता दें, सरकार क्षेत्र की नौकरियों में स्थानीय लोगों के लिए 80% का आरक्षण देना चाह रही है, ऐसा भी कहा जा रहा है। आर्टिकल 371 370 से अलग है, लेकिन यहाँ पर अभी कुछ भी आधिकारिक तौर पर नहीं कहा गया है। पर हाँ, ये जो आर्टिकल्स वगैरह देख रहे हैं आप, इसमें इस बात को कहा जा रहा है कि अमित शाह इस बारे में विचार कर रहे हैं। हो सकता है कि इस मामले में कोई कदम उठाया जा सके। हालांकि अभी तक इसको लेकर कोई बड़ी पुष्टि नहीं हुई है। समस्या ये है कि लद्दाख की मांग को देखकर हो सकता है बाकी के स्टेट भी इस तरीके की मांग कर सके, पर ये सब कुछ आने वाले समय में पता चलेगा। फिलहाल के लिए तो जम्मू कश्मीर में जैसे ही आर्टिकल 370 हटा है, कश्मीर में काफी कुछ बदलाव देखने को मिल रहा है। जहां एक तरफ ये सारा सीन चल रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ एक बहुत बड़ा झटका लग गया है पाकिस्तान को। आपको बता दें, स्क्रीन पर एक तस्वीर देख रहे हैं और ये तस्वीर स्पुतनिक के द्वारा डाली गई थी और इस मीडिया के द्वारा दिखाए गए इस तस्वीर में क्या कहा गया था कि welcome to the club. BRICS के जो हीरो वगैरह हैं वैसे दिखाया गया, स्पाइडरमैन है, सुपरमैन है, बैटमैन है, सारे यहाँ पर एक तरफ हीरो लोग हैं और दूसरी तरफ से पाकिस्तान झंडा लगा हुआ। ये शख्स मतलब पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहा है कि हाँ जी भैया पाकिस्तान तुम हमारे क्लब में आओ। यहाँ पर कहा गया था कि पाकिस्तान ने अप्लाई करा है ब्रिक्स ज्वाइन करने के लिए। पाकिस्तान क्यों अप्लाई कर रहा है ये सभी जान रहे हैं। चाइना भी चाह रहा था कि पाकिस्तान की एंट्री हो जाए। पिछली बार भी जब लिस्ट को बदला जा रहा था, कई सारे देशों को जोड़ा जा रहा था, तो चाइना चाह रहा था ज्यादा से ज्यादा ऐसे देश उसमें ज्वाइन करें जो चाइना के सपोर्टर हो, ताकि कल की डेट में उस ग्रुप का इस्तेमाल अपने फायदे के लिए चाइना कर सके। अब यहाँ पर पाकिस्तान के तरफ से ब्रिक्स को लेकर कितना ज्यादा ये लोग सीरियस थे, इस, इसका अंदाजा आप ऐसे लगाइए, स्क्रीन पर देख रहे हैं। अभी कुछ दिन पहले ही एक पूरा का पूरा प्रतिनिधि मंडल पहुंचा था रूस, और रूस में आप देख रहे हैं वहां पर ये मुलाकात कर रहे हैं, रूस को मनाने की कोशिश कर रहे थे। और इस वक्त ट्राइब्यून में ये खबर भी आई थी कि पाकिस्तान के तरफ से डेलीगेशन गया हुआ है और हम उम्मीद करते हैं कि हमें ब्रिक्स में एंट्री मिल जाएगी इस साल। काफी कुछ सोचा गया। हालांकि ब्रिक्स की जहां तक बात है, ब्रिक्स में इस वक्त दुनिया भर की निगाहें हैं कि ब्रिक्स आने वाले समय में क्या करता है। पहले ये बात हो रही थी कि ब्रिक्स एक कॉमन करेंसी निकाल सकता है, और जैसे ही ये कॉमन करेंसी की बात आई, यहाँ दिखने लगा कि चाइना अपना वर्चस्व स्थापित कर सकता है। पर भारत ने साफ कर दिया कि नहीं जी, हम अभी किसी कॉमन करेंसी की बात नहीं कर रहे हैं और हम ना ही किसी कॉमन करेंसी को लेकर उत्साहित हैं। पर अब एक सौ उनसठ देश देख रहे हैं कि आखिर कौन सा पेमेंट सिस्टम लेकर आता है रूस, क्योंकि यहाँ पर रूस को व्यापार करना है और रूस के ऊपर डॉलर को लेकर प्रतिबंध लगे हैं। हर एक देश के साथ अलग-अलग करेंसी में व्यापार संभव नहीं है। ऐसे में दुनिया सोच रही है कि रूस का नया पेमेंट सिस्टम क्या होगा। स्विफ्ट से तो ये बाहर हो चुका है और एक सौ उनसठ देश इस बात का इंतजार कर रहे हैं। फिलहाल के लिए एक खबर निकल कर आ रही है और ये खबर ये कह रही है कि हो सकता है कुछ समय के लिए ब्रिक्स के ग्रुप डॉलर पर निर्भरता कम कर दें और यहाँ पर एक ब्लॉकचेन पेमेंट सिस्टम बने। अब ये ब्लॉकचेन पेमेंट सिस्टम क्या होगा तो आपको बता दें, इसका मतलब है क्रिप्टो करेंसी के साथ बहुत सारी समस्याएं भी हैं। क्रिप्टो करेंसी को लेकर पहले भी कई सारे देश रोक लगा चुके हैं, कई सारे देशों में अभी भी ये मान्य है क्योंकि इसका कुछ सोर्स पता नहीं चलता है। कई सारी चीजें हैं जो समस्याएं इस ब्लॉकचेन में यानी कि डिजिटल करेंसी के पेमेंट में दिखती है। तो ऐसे में ये सिस्टम कितना लागू हो पाता है कितना नहीं, ये देखने वाली बात होगी। पर आपको बता दें, ये फिलहाल के लिए रूस इस्तेमाल कर भी सकता है, इसलिए इस्तेमाल कर सकता है क्योंकि उसे भी व्यापार करने हैं और कई सारे दुनिया के देश भी हैं जो कि रूस के साथ व्यापार करना चाहते हैं, उनकी निर्भरता भी रूस के ऊपर रही है। अब आने वाले समय में पता चलेगा कि यहाँ पर क्या होता है, पर इन सब के बीच में सबसे तगड़ा वाला झटका लग गया है अपने पड़ोसी पाकिस्तान को। पाकिस्तान आज के समय में इस वैश्विक ग्रुप में शामिल होने के लिए जी तोड़ मेहनत कर रहा था, लेकिन यहाँ पर चीन के समर्थन के बावजूद पाकिस्तान ब्रिक्स में शामिल नहीं हो पाया है। मौजूदा सदस्यों से उसे सर्वसम्मत स्वीकृति नहीं मिली है। कहने का अर्थ ये है कि यहाँ पर कई सारे देशों ने कई सारे देशों ने ना बोल दिया है। वैसे आपको बता दें, रूस जो इस वक्त अध्यक्ष है वो भी पाकिस्तान को शामिल करने को लेकर हिचकिचाता हुआ दिख रहा है। साल 2023 में ब्रिक्स का विस्तार हुआ था, लेकिन फिलहाल अभी इसके और विस्तार की संभावना नहीं दिख रही है। आपको बता दें, सूत्रों का कहना है कि किसी नए सदस्य को शामिल करने के लिए मौजूदा सदस्यों के बीच आम सहमति की जरूरत होती है और पाकिस्तान के आवेदन पर सहमति नहीं है। और ऐसे तो पाकिस्तान की जो अर्थव्यवस्था की हालत है, ऐसे में उसे शामिल करने से भी कोई फायदा नहीं होता। एससीओ में तो जबरदस्ती चाइना ने घुसा लिया क्योंकि एससीओ में प्रवेश करने के नियम अलग थे, पर ब्रिक्स में कहीं ना कहीं भारत ने रोक दिया। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।